कोरबा से भाजपा की उम्मीदवार सूस्री सरोज पांडे ने जन सभा को संभोशित करते हुए कहा कि नेता प्रतिपक्ष एवं कॉंग्रेस के वरिष्च नेता चरंदास महत के प्रधानमंत्री निरिन मोदी के सर में लाठी मारने वाले बयान का जवाब जनता जरूर देग उन्होंने कॉंग्रेस प्रत्याशी श्रीमती जोटसना महत का आडे हांतों लेते हुए कहा कि कंबल ओर के घी पीना कोई सीखे तो इनके पती चरंदास महत से सीखे सूसरी सरोज पांडे ने कहा कि प्रधानमंत्री के उपर ऐसा आक्षिप करने वाले चरंदास महत को मैं कहना चाहती हूँ कि 140 करोड जनता उनके सामने खड़ी है और जनता इसका जवाब जरूर देगी चरंदास महत में ये ताकत नहीं है और ऐसा कहने वाले की बुद्धी एवं विवेक का दिवाला निकल गया है कॉंग्रिस के नेता अपनी हार से बुखला गया है कॉंग्रिस के नेता भरष्टा चार करते हैं ये मैं नहीं कह रही है और ये बात वो आएबाएं करके नहीं बोली है धी सीधी साधी होने के कारण सची बोल गई है और उन्होंने कहा कि मैं पाप साथ हूँ अब अभी मुनके पती चरणदास महंत विदान सभा के अध्धक्षे हैं वो गए राजनात गाओं में भाशर देने आते हैं रात में चुपचाप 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 सबको मिलके चले जाते हैं कुछ पता ने चलता है कितना काम किये हैं आपके हाँ पर कंबल ओड़ कर घी पीना कोई सीखे तो वो इनके पती चरणदास महंत जी से सीखे लेकिन इन्होंने जाकर राजनात गाओं में कहा और हमारे देश के प्रधान मंतरी जिनोंने देश को आगे बढ़ाने का काम किया हमारे प्रधान मंतरी जिनोंने हम बहनों की चिंता किया हमारे प्रधान मंतरी जिनोंने किसानों की चिंता की जिनोंने युवाओं को रोजगार देने की चिंता करी दस साल में जिन्होंने देश को आगे बढ़ाया ये बार बार वो प्रधान मंत्री जी को अपमानित करने का काम राहुल गांधी करते हैं कभी नियाय यात्रा निकालते हैं कभी भारत जोड़ यात्रा निकालते हैं अरे टूटा ही कब था जब जोडने निकलते हैं हमको समझ नहीं आता उसी लाइन पे ये चरणदास महन जी ने कहा कि भूबेश बगेल जाएंगे तो वहाँ पर प्रधान मंत्री जी के सिर पर लाठी मारेंगे उनके मूडी को फोड़ देंगे कहते हैं ये प्रधान मंत्री जी के ऊपर ऐसा आखशेप करने वाले चरणदास महन जी को मैं कहना चाहती हूँ कि हम सब को गुज़रना पड़ेगा हम सब लोगों के भज्जारों करोनों कारी करता नहीं डेर सो करोन, 140 करोन जनता उनके सामने खड़ी है और जनता इसका जवाब उनको जरूर दैगी चरणदास महन त में ये ताकत नहीं है और ऐसा कहने वाले इनके बुद्धी और विवेक का दिवाला निकल गया है कॉंग्रेस के नेता अपनी हार से बौकला गये है उनको दिखाई देता है कि कॉर्बा लोगसबा छेतर से वो हार में हैं ये हार की बौकलाहट जबान पर है और कॉंग्रेस के नेता की ये हार की बौकलाहट इस बात का घोतक है कि 36 गड़ में हम सभी सीटे जीत रहे हैं